हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है वो बेसिकली हम एक नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं and that is related to punctuation marks. ठीक है, पंक्चुएशन मार्क्स में हमारे पास जो होते हैं वो पॉजेज होते हैं, इसके अलावा हमारे पास जो होते हैं full stop, question mark, exclamation mark होते हैं, ठीक है, जिनको हम टर्मिनल पंक्चुएशन भी कहते हैं। तो हमारे पास जो पंक्चुएशन में सबसे टिपिकल और सबसे कॉम्प्लेक्स जो एक पंक्चुएशन मार्क होता है वो हमारे पास बेसिकली कॉमा होता है, जिसका यूज़ सबसे ज़्यादा किया जाता है राइटिंग्स में और सबसे ज़्यादा जिसको आप कह लें कि मुश्किल, जिसको आप कह सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं लेकिन बिल्कुल थोड़ा मुश्किल होता है और जिसके केसेस भी ज़्यादा होते हैं। तो मैंने ये सोचा कि जो हमारे पंक्चुएशन की सीरीज़ है उसका स्टार्ट जो है वो इसी से किया जाए, कॉमा से, क्योंकि बाकी सब जो है वो थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन के साथ भी कवर हो सकते हैं, जबकि पंक्चुएशन में हमें एटलीस्ट एटलीस्ट दो वीडियोस चाहिए ही चाहिए उसको कवर करने के लिए। So without wasting any further time, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लेट्स स्टार्ट। अच्छा जी, तो कॉमा में जो सबसे पहला जो इसका यूज़ होता है वो बहुत कॉमन है, आई थिंक सभी को उसके बारे में पता होता है और बिल्कुल इजी सा है। ये जो कॉमा का यूज़ होता है ये तो बेसिकली सभी को पता ही होता है, तो इसमें जो है हम फिर भी इसको देख लेते हैं एक दफ़ा। टू ब्रेक अप और separate objects in a list, ठीक है, हम जब भी मोर देन, जब हम भी कोई डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स की बात करते हैं या कोई भी distinct objects in a list होते हैं, उनको सेपरेट करने के लिए हम कॉमा का यूज़ करते हैं। तो examples are mathematics, history, chemistry and physics are your most important subjects. ठीक है, दूसरी एग्जांपल है पी एफ यानी कि Pakistan air force uses J F seventeen, F sixteen, F seven P Gs and F and F seven Ps for air to air combat. ठीक है, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं इन अ लिस्ट है, इनको सेपरेट करने के लिए हम जो है वो कॉमा यूज़ करते हैं। अच्छा, एक बात शायद आपने यहाँ नोट की हो या ना यू ना की हो कि हम कुछ लोग जो होते हैं वो लास्ट जो ऑब्जेक्ट होता है लिस्ट का, जैसे आप पहला सेंटेंस देखें कि मैथमेटिक्स, हिस्ट्री, केमिस्ट्री, ये केमिस्ट्री जो है ये लास्ट ऑब्जेक्ट है, तो इसके बाद मैंने एंड से पहले कॉमा यूज़ किया है, ठीक है, और दूसरे सेंटेंस में नहीं किया। देखें जैसे आप दूसरा सेंटेंस पढ़ें, P F uses J F seventeen, F sixteen and F, oh sorry, F seven P Gs and F seven Ps, यानी कि मैंने एफ सेवन पी जीज के बाद कॉमा यूज़ नहीं किया, ठीक है। तो इसका जवाब ये है कि कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप चाहें तो कर सकते हैं और अगर ना चाहें तो नहीं कर सकते। मोस्ट ऑफ द पीपल कर रहे होते हैं, बट अगर आप नहीं करना चाह रहे तो ना करें, ठीक है। इसी तरीके से जो आपको यहाँ पे बात क्लियर हो चुकी होगी वो ये है कि जब लास्ट ऑब्जेक्ट होता है, यानी कि अगर आप मैं मैं आपको ये कहूँ कि एंड से पहले कॉमा लगेगा या नहीं लगेगा, तो इसका जवाब ये है कि लग सकता है और नहीं भी लग सकता, दोनों ही चीज़ें गलत नहीं है, it's totally up to you, ठीक है। तो ये तो सबसे पहला जो हमारा रूल हो गया कॉमा का, सबसे आसान वाला।
To separate और break up objects in a list, ठीक है। दूसरा जो हमारे पास comma का यूज़ है, ये हमने बहुत जगह, अगर आप जाहिर सी बात है किताबें तो पढ़ते ही होंगे, कुछ एक्स्ट्रा नहीं तो अपने कोर्स से, अपने कोर्सेज की किताबें तो आप पढ़ते ही होंगे, जो भी आप, आप डिग्री या फिर कुछ भी आप पढ़ रहे हैं प्रोफेशनल या स्कूल या कॉलेज जो व्हाटएवर, तो उसमें आपने ये चीज़ बिल्कुल नोटिस की होगी कि comma का यूज़ कहाँ हो रहा है, to separate words that are not included in a sentence, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, unfortunately we lost the match. अच्छा देखिए, अनफॉर्चुनेटली जो है वो राइटर का या स्पीकर का ओपिनियन है, ठीक है। Unfortunately we lost the match, actual sentence क्या है, we lost the match, that means कि अनफॉर्चुनेटली जो है वो सेंटेंस का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो वो वर्ड्स जो सेंटेंस का हिस्सा नहीं होते हैं, हम उनको सेंटेंस से अलग रखने के लिए, अलग शो कराने के लिए comma यूज करते हैं, ठीक है। सो हमने कहा कि unfortunately we lost the match, ठीक है। Hopefully he will complete his homework, hopefully is my opinion और my wish, ठीक है, ठीक है, या फिर आप कह लें कि मुझे उम्मीद है उससे, लेकिन ये सेंटेंस का हिस्सा नहीं है। सेंटेंस क्या है, he will complete his homework. तो इस होपफुली को इस, इस सेंटेंस से अलग करने के लिए मैंने comma यूज किया, ठीक है। इस तरीके से और वर्ड्स हो सकते हैं, लाइक फ्रेंकली हो सकता है, ठीक है। थर्ड में सैडली हो सकता है, sadly his father died in a car accident. Sentence क्या है, his father died in a car accident. Sadly is showing my emotions कि इस ट्रेजेडी पे मैं जो हूँ वो गमगीन हूँ, ठीक है। तो ये जो है comma का दूसरा यूज हो गया। I hope कि ये भी बात आपको क्लियर हुई होगी। Moving on to the third use. अच्छा जी, थर्ड यूज जो है comma का, ये भी बहुत सिंपल सा है। आपने हमेशा ये देखा होगा, लिख, जब आपने कोई भी चीज़ पढ़ी होगी तो आप उसमें देखते हैं कि जब हम किसी को एड्रेस कर रहे होते हैं, हम एड्रेस नहीं कर रहे होते, एड्रेस कर रहे होते हैं। एड्रेस का मतलब तो फिर वो हो जाता है कि पता आपका क्या है, आप कहाँ रहते हैं, कि रिहाइश कहाँ है, ठीक है। यहाँ पर जो सिलेबल है इस पर एड्रेस है, ये एड्रेस नहीं है, ये एड्रेस है, ठीक है। तो हम जब किसी को एड्रेस कर रहे होते हैं अपनी राइटिंग्स में तो भी हम comma का यूज़ कर सकते हैं। हम कहते हैं Ali can you help me with my assignment, ठीक है, sir please consider my request, ठीक है। तो इसी तरीके से आप कोई नाम ले लें या सर मैम या जो भी आप किसी को बुलाते हैं, डॉक्टर, अ, कुछ भी आप, अ, जो भी आप जिसको जिस नाम से भी जिसी किसी को एड्रेस करते हैं तो उसके साथ भी हम comma यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये जो है थर्ड पॉइंट है, ये भी बहुत सिंपल सा है, I hope आपको क्लियर होगा, क्लियर हो गया होगा। Number four, to separate conjunctive adverbs. अब कंजंक्टिव एडवर्ब्स क्या होते हैं? कंजंक्टिव एडवर्ब्स वो वर्ड्स होते हैं तो आपने सुने होंगे देयरफॉर, हाउएवर, मोर ओवर, ठीक है। इनको हम ज्वाइनिंग वर्ड्स भी कहते हैं, यानी कि ये दो सेंटेंसेस को, दो क्लॉजेस को कह लें ज्वाइन कर रहे होते हैं, राइट। देखें जैसे first example, commander Commander ordered Hasan to return to base, however he wanted to chase the enemy aircraft. तो यहाँ पर कंजंक्टिव एडवर्ब क्या है? हाउएवर। कंजंक्टिव एडवर्ब्स और बहुत सारे हो सकते हैं, यहाँ पर मैंने सिर्फ तीन ही मेंशन किए हैं। इंस्टेड भी यहाँ पर हो सकता है, दस यहाँ पर मैंने मेंशन किया है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। टू सेपरेट कंजंक्टिव एडवर्ब्स, तो कंजंक्टिव एडवर्ब्स आपने हमेशा याद रखना है, therefore, however, moreover, thus, for example, these all are conjunctive adverbs, ठीक है। ये दो वर्ड, इनको आप ज्वाइनिंग वर्ड्स या लिंकिंग वर्ड्स भी कह सकते हैं, जो कि दो क्लॉजेस को या दो सेंटेंसेस को लिंक कर रहे होते हैं आपस में, ठीक है। Commander ordered Hasan to return to base, however, अब हुआ क्या उसके बाद, he wanted to chase the enemy aircraft. ये दो अलग-अलग सेंटेंसेस हैं, ये दोनों इंडिपेंडेंट क्लॉजेज हैं, इनको लिंक कर रहे हैं कौन, एक conjunctive adverb which is however in the first sentence, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। He kept disobeying his teacher, therefore the teacher kicked him out of the class. ये दो यहाँ पर फिर सेंटेंसेस हैं और इनको लिंक कर रहा है, इनको ज्वाइन कर रहा है conjunctive adverb which is therefore in the second sentence, ठीक है। तो आज की जो पार्ट वन है ये, अ, comma का, जिसमें आपको चार यूजेस बताए हैं। अगर पूरा comma यहाँ पर डिस्कस किया जाता मजीद यूजेस, तो वीडियो लंबी हो जाती, जो कि ऑफकोर्स फिर आप लोगों के लिए भी देखना मुश्किल हो जाता है। तो आज के लिए यहीं रोकते हैं। एंड में एक बात जो मुझे शुरू में बतानी चाहिए थी, मैं भूल गया बताना, वो आप सुन लें। Comma जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज का वर्ड नहीं है, ठीक है। ये है बेसिकली कौमा, ये एक अरबिक लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मतलब होता है वक्फा लेना, ठहरना, to stop briefly and then continue, ठीक है। To stop briefly, briefly means to stop for some time and then continue, ठीक है। तो comma जो है बेसिकली ये इंग्लिश लैंग्वेज का वर्ड नहीं है, ये एक अरबिक लैंग्वेज का वर्ड है, ठीक है। कौमा, काफ, जो आपका दो नुक्तों वाला काफ, काफ वाव मीम है, ठीक है। तो ये भी एक चीज़ थी, ये आपकी जनरल नॉलेज में इजाफा मैंने सोचा कर दूँ, आपको पता भी होना चाहिए, जब आप एक चीज़ पढ़ रहे हैं तो आपको उसका ओरिजिन भी पता होना चाहिए। So that is it for today. उम्मीद है आपको समझ आया होगा। कोई क्यूरी हो तो प्लीज़, uh, कमेंट बॉक्स में, uh, ब-, uh, बोल दिया करें। Uh, InshaAllah ताला इसका पार्ट टू भी जल्द अपलोड करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, आसपास के लोगों को खुश रखिएगा। JazakAllah, अल्लाह हाफ़िज़।